Ram Mandir का भव्य मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के लिए तैयार हो गया है। मंदिर का गर्भगृह जहां रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होनी है, उसकी पूरी तरह से फिनिशिंग हो चुकी है। मंदिर ट्रस्ट के ट्रस्टी डॉक्टर अनिल मिश्रा ने संगमरमर पर बने कमल के फूल के जिस आसन पर रामलला का सिंहासन रखा जाएगा, उसे गर्भगृह में स्थापित कर दिया है। जल्द ही खगोलीय वैज्ञानिक इसकी ऊंचाई सेट करेंगे। इससे रामनवमी पर दोपहर 12 बजे सूर्य किरणें रामलला के ललाट का स्पर्श कर गर्भगृह को रोशन करेंगी। सूत्रों के अनुसार प्राण प्रतिष्ठा के समय मुख्य यजमान बने पीएम नरेंद्र मोदी अस्थायी मंदिर से रामलला को अपने हाथों में रखकर भव्य Ram Mandir के गर्भगृह में ले जाएंगे। ठीक उसी तरह से जैसे सीएम योगी आदित्यनाथ टाट के मंदिर से रामलला को अस्थायी मंदिर तक लेकर आए थे। आपको बता दें कि पच्चीस हजार लोगों के ठहरने के लिए चार टेंट सिटी, धर्मशालाओं व मठ मंदिरों में व्यवस्था की गई है। मौजूदा कर्मचारियों ने बताया कि रामलला की प्रतिमा की फोटो तभी खींची जा सकेगी जब मूर्तिकार उनको वस्त्र पहना देंगे। रामलला की मूर्तियों का निर्माण देश के तीन मूर्तिकार कर रहे हैं। निर्माण कार्य पूरा हो गया है, अब फिनिशिंग का काम चल रहा है। इनमें दो मूर्तियां पांच साल के बाल रूप में रामलला की श्याम रंग की हैं, जबकि एक संगमरमर की है। मंदिर ट्रस्ट इनमें से सबसे लुभावली प्रतिमा का चयन गर्भगृह में प्राण प्रतिष्ठा के लिए चयन करेगा। रामलला के दर्शन के लिए पैंतालीस दिनों तक पच्चीस हजार श्रद्धालुओं को रोजाना बुलाया जाएगा। जोधपुर के ओम महर्षि संदीपनी रामराज आश्रम से बैलगाड़ी से 600 किलो गाय का घी 108 कलशों में भरकर अयोध्या भेजा गया है। रामलला की स्थापना के अवसर पर रामलला के सामने जलने वाली ज्योति व प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम के अनुष्ठान में इस गोघृत का प्रयोग किया जाएगा। आपको बता दें कि 108 कलश में 600 किलो देसी घी 27 नवंबर को जोधपुर से निकला था, जिसे पांच बैलगाड़ी पर अयोध्या लेकर जोधपुर के संत महर्षि संदीपनी महाराज पहुंचे हैं। राजस्थान के जोधपुर से 600 किलोग्राम घी लाने वाले संदीपनी जी महाराज बताते हैं कि 27 नवंबर को हम लोग घृत पद यात्रा लेकर निकले थे और आज हम प्रभु राम की नगरी अयोध्या में पहुंचकर ट्रस्ट के पदाधिकारियों से मिलकर उन्हें घी को समर्पित करेंगे। इस यात्रा में 108 कलश में शुद्ध गाय के घी रखे गए हैं, जिसमें सब मिलाकर लगभग 600 किलोग्राम घी है। इस घी का इस्तेमाल अयोध्या में बन रहे Ram Mandir के प्राण प्रतिष्ठा और रामलला के गर्भगृह में जलाए गए अखंड ज्योति में किया जाएगा। स्वामी ओम महर्षि ने मंदिर ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय और कोषाध्यक्ष गोविंद देवगिरी को गोघृत सौंपा। स्वामी गोविंद देवगिरी ने कहा कि गाय का घी सबसे शुद्ध माना गया है। इसका जिक्र आयुर्वेद की प्रमुख औषधियों में किया गया है। इसके साथ ही स्वामी गोविंद देवगिरी ने कहा कि Ram Mandir के लिए विदेश से भी अनेक दुर्लभ सामग्रियां भेजी जा रही हैं। थाईलैंड में भी अयोध्या नगरी है, उनके राजा का नाम भी राम ही है। उस नगरी की मिट्टी भी उपहार स्वरूप भेजी गई है। इसके अलावा कंबोडिया से हल्दी भेजी गई है, जिसकी सुगंध केसर की तरह है। यह हल्दी मंदिर ट्रस्ट को मंगलवार को प्राप्त हुई है, जिसे प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम में शामिल करने का अनुरोध किया गया है।